नमस्ते, मैंने Amazon से कुछ kitchen के लिए products purchase किये थे, तो इन्हीं की unboxing आज की वीडियो में आपके साथ share करूंगी इन में से सबसे पहले, ये एक कडाई है, जो की cast iron की है, ये 9 इंच की है और करीबन 1.5 kg इसका weight बनता है थोड़ी deep कडाई है और ये rock brand की है rock brand की जो cast iron products हैं, इसकी reviews मैंने पहले से ही पढ़ लिया था, तो ये मुझे बहुत ही अच्छे लगे इसलिए मैंने इस तरह की कडाई को order किया, वैसे तो ये धाई किलो का है, लेकिन इसे easily handle किया जा सकता है खाना तो इसमें स्वादिष्ट बनता ही है, साथ ही ये बहुत ही healthy है तो ये अगला product 10.5 इंच का cast iron तवा है, 1.7 kg weight और thickness 4.2 mm ये pre season है और ready to use, कई तरह की दोसा हम इसमें बना सकते हैं, ये बिल्कुल non-stick की तरह ही काम करते हैं दोसा बनाने के समय आधे प्याज को तेल में डुबा कर इसे तवा में अच्छी तरह से अगर हम spread कर लेते हैं तो दोसा हमारा बिल्कुल नहीं चिपकेगा ये अगला product ये stainless steel की एक कडाई है, विनोध ब्रांड की, 24 cm और 3.3 liter है इसकी capacity तो इस तरह से एक lid भी आता है, बहुत ही strong है और ये जो कडाई है, ये extra deep है ग्यास और induction दोनों में इसे रख सकते हैं और ये बहुत ही strong body है इसकी इसकी खासियत ये tri-ply है, याने की 3 layer है, जो उपर का सता है वो steel है, सबसे नीचे वाली सता वो भी steel है बीच वाला भाग केवल aluminium का है, जो की equally heat को distribute होने में मदद करता है ये philips का एक blender है, जिसका जो power है वो 250 watts का है गरम और ठंडा दोनों तरह के dishes को हम इसे आसानी से blend कर सकते हैं डाल और पालक को blend करना साथी लसी, प्योरी, कई तरह के milkshakes बनाना भी इसे बहुत आसान है किसी भी अच्छे dishwash liquid से, plastic scrubber या sponge से अच्छी तरह से हम इसे साफ कर लेंगे दोनों pan को मैंने इसी तरह साफ कर लिया है साफ करने के बाद इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहना है, तो इसलिए इसे अच्छी तरह से पोच लेंगे दोनों बरतनों को मैंने अच्छी तरह से पहले पोच लिया है और इस तरह से पोच लेने के बाद इसे ग्यास पर रख लेंगे और जब ये गरम हो जाए, तब तक एक प्याज को छोटा काट करके रख लेंगे और आज को बढ़ा करके इसमें थोड़ा तेल डालेंगे तेल डालने के बाद इस प्याज को इसमें पहले अच्छी तरह से फ्राइक कर लेंगे ये प्याज को हमें फिर से यूस नहीं करना इसे हम फेक देंगे तो इसे अच्छी तरह से जब फ्राई करेंगे तो चारो तरफ ये अच्छी तरह से फैले इस तरह से दोनों पैन में करना है और इस तरह से हो जाने के बाद इसको हम आज को बंद कर देंगे ठंडा हो जाने के बाद ही इस तेल को हटा लेंगे और किसी साफ कपड़े से अंदर और बाहर दोनों तरफ अच्छी तरह से पोच लेंगे और इसे जो अधिक तेल है वो इसी से पोच लेंगे और ये हमारा कूकिंग के लिए तैयार है हाँ, हर बार जब भी हम इसे यूस करेंगे तो इसको सेम मथड से धोने के बाद पोचना है और सीजन करके इसी तरह रखना है ताकि अगले बार की यूस के लिए ये हमेशा तैयार रहे मीडियम फ्लेम और कम तेल में ही ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाते है आज की ये अन्बॉक्सिंग वीडियो आपको जरूर इन्फॉर्मिटिव लगी होगी अपनी राय हमें जरूर दें